देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर वन में ये कह रहे हैं how many tangents can a circle have. इसका मतलब क्या है कि एक सर्कल पे तुम कितनी टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकते हो। टेंजेंट क्या होता है बच्चों? कोई भी लाइन जो सर्कल को एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करे वो उसके लिए टेंजेंट हो गई, ठीक। तो मैं देखो इस सर्कल पे एक ये टेंजेंट ड्रॉ कर सकती हूँ, एक ये टेंजेंट ड्रॉ कर सकती हूँ, एक ये कर सकती हूँ, ऐसे मैं infinite number of tangents draw कर सकती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा इनफाइनाइट। लेकिन इसको थोड़ा सा वेरिएशन क्या क्वेश्चन में हो सकता है, अगर how many tangents can pass a circle through one point, अगर क्वेश्चन ये हो कि एक पॉइंट से बच्चों कितनी टेंजेंट्स पास हो सकती हैं, तो एक पॉइंट से एक ही टेंजेंट पास हो सकती है, उस केस में तुम आंसर दोगे वन, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन क्या है कि सर्कल पे कितनी टेंजेंट्स पास हो सकती हैं, तो अभी के लिए तुम्हारा आंसर हो जाएगा infinite number of tangents can pass through a circle, ठीक है। एक सर्कल से इनफाइनाइट टेंजेंट्स जा सकती हैं, ठीक है, क्लियर। अब आ जाओ तुम इसके क्वेश्चन नंबर टू पर। देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू में फर्स्ट पार्ट है, ये कह रहे हैं फिल इन द ब्लैंक है, a tangent to a circle intersect in, एक सर्कल को एक टेंजेंट कितने पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है, तो ऑब्वियसली एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है, ठीक है। यहाँ पे तुम्हारा आंसर आ जाएगा वन, ठीक है, सही। अभी कह रहा है line intersecting a circle in two points is, एक सर्कल को कोई भी लाइन अगर दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है उसको क्या कहते हैं, तो बच्चों इस लाइन को हम लोग कहते हैं सीकेंट, ठीक है। A circle can have dash parallel tangents at the most, ये कह रहे हैं एक सर्कल पे suppose this is a tangent, एक सर्कल बनाते हैं, यहाँ पे एक इस पॉइंट से ये टेंजेंट है, ठीक है, इसके पैरेलल मैं सिर्फ एक ही टेंजेंट बना सकती हूँ, तो circle can have two parallel tangents at the most, ठीक है। अब इस पॉइंट से एक यहाँ पर टेंजेंट हो गई, एक टेंजेंट तुम्हारी यहाँ पर हो जाएगी, ठीक है, क्लियर है। तो एक सर्कल से सिर्फ दो ही पैरेलल टेंजेंट्स बन सकती हैं, ठीक। थर्ड फोर्थ तुम्हारे पास the point of tangent and circle is, जो इसका कॉमन पॉइंट होता है, ये सर्कल का बच्चों और ये टेंजेंट का, इस पॉइंट को क्या कहा जाता है, ये सर्कल का पॉइंट है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन टेंजेंट का, तो इसको कहा जाता है पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, ठीक है। आई होप ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अब तुम आ जाओ क्वेश्चन नंबर थ्री पर। देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर थ्री में ये कह रहे हैं अ टेंजेंट पी क्यू, ये एक टेंजेंट है पी क्यू, ठीक है, ये सर्कल पे पी पॉइंट पे मीट कर रही है। हम्म, यहाँ पे O is the centre of the circle, तो ये कह रहे हैं ओ क्यू जो है वो ट्वेल्व सेंटीमीटर है, ठीक है। रेडियस है इसका, रेडियस क्या है, ओ पी हो गया, रेडियस है फाइव सेंटीमीटर, तो आपको पी क्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो देखो बच्चों, हमें पता है कि P Q is tangent है, पी क्यू यहाँ पर टेंजेंट है, ठीक है। तो हमने थ्योरम 10.1 में क्या पढ़ा है कि जो टेंजेंट होती है वो सर्कल पे रेडियस से जो लाइन जाती है वहाँ पे परपेंडिकुलर होती है। मतलब यहाँ पर तो तुम पूरा थ्योरम 10.1 लिख दोगे, यहाँ पर एंगल पी जो होगा दैट विल बी 90 डिग्रीज। ठीक है, क्लियर है? क्यों? टेंजेंट जो है रेडियस के लिए परपेंडिकुलर होती है। क्लियर है? ठीक है, तो मैं यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करती हूँ। पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है, in triangle P O Q, by applying Pythagoras theorem in triangle P O Q. तो हम क्या कह सकते हैं बच्चों, पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर ओ क्यू का square is equal to O P square plus P Q square. ठीक है, ओ क्यू कितना है, 12, ठीक है, ओ पी तुम्हारा है 5, 5 का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर। ठीक है, क्लियर है? ये कितना हो जाएगा बच्चों, 12 स्क्वायर इज 144, ठीक है, फाइव फाइव आर ट्वेंटी फाइव। ठीक है, क्लियर है? यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, ये 25 इधर लेके आ जाओ तो नेगेटिव साइन आ जाएगा, है कि नहीं? 144 माइनस 25 इज 119। ठीक है, 119 is equal to P Q square. तो पी क्यू का अगर मुझे स्क्वायर हटाना है तो यहाँ पे अंडर रूट लगा देती हूँ। तो इसमें कौन सा आंसर आ रहा है बच्चों, तो यहाँ पे तुम्हारे पास आ रहा है ये डी ऑप्शन। तो P Q is equal to under root one one nine. ठीक है, क्लियर है? अब तुम आ जाओ इसके लास्ट क्वेश्चन पर। देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में ये कह रहे हैं ड्रॉ अ सर्कल। ठीक है, सबसे पहले तो हम एक सर्कल बना लेते हैं। ये कह रहे हैं इस सर्कल से दो लाइंस ऐसी बनाओ जिसमें से एक टेंजेंट हो और एक उस सीकेंट हो। तो टेंजेंट क्या होती है बच्चों, दोनों पैरेलल हो आपस में। टेंजेंट क्या होती है, जो सर्कल को एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करे। तो ये मेरी टेंजेंट यहाँ से हो गई। ठीक है, दिस इज, सपोज करो दिस इज लाइन पी क्यू। ठीक, एक सीकेंट बनाओ जो इसके एकदम पैरेलल हो। सीकेंट क्या होती है बच्चों, जो सर्कल को दो पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करे, कर रही है दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट, तो ये सीकेंट हो गई। तो suppose this is A B, तो यहाँ पर A B is parallel to P Q and क्या है, P Q is the tangent and A, A B is secant here. ठीक है, क्लियर है? आगे अच्छे से समझ में वाला क्वेश्चन। हियर we complete EXERCISE 9.1। प्लीज़ बच्चों का वीडियो अच्छे से समझ में आ रही है तुम लोग को, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करो और शेयर करो। Thank you for watching BRAINO SOLUTIONS.